कल की क्लास में मैंने आप लोगों को Digestive System का एक ओवरव्यू दिया था। आज मैं Digestive System यानी पाचन तंत्र से रिलेटेड जो अलग-अलग पार्ट यानी सेपरेट पार्ट होते हैं उसको यहाँ पर मैं डिस्कस करूंगा। सबसे पहले मैं आप लोगों को Digestive System का ऊपरी भाग, अपर पार्ट यानी माउथ के अंदर का पार्ट आपको समझाऊंगा। जैसे आप लोगों को पता है, Digestive System में शुरुआत होती है खुशबू से और अंत होता है बदबू से। तो जहां से हम खुशबू लेते हैं सबसे पहले हम उस पार्ट को डिस्कस करेंगे। सबसे पहले माउथ में तीन चीजें होती हैं जो आपको दिखाई भी देती हैं, जैसे ये दांत जिसे आप टीथ कहते हैं, दूसरा नाम है टंग और तीसरे का नाम है सलाइवा जो मुंह में पानी के रूप में आपको दिखाई देता है। तो आइए शुरुआत करते हैं दांतों से। आपको पता होगा कि हमारे मुख में जो पानी होता है वो जिसे हम सलाइवा या लार कहते हैं, वो हमारे लिए कितनी इंपॉर्टेंट होती है और हम दांत और जीभ के बारे में भी आपसे चर्चा करेंगे। हम यहां पर आपको डिटेल से बायोलॉजी को समझा रहे हैं, इसीलिए आपको यहां पर अच्छे से समझने की आवश्यकता भी है। बायोलॉजी अगर आपको नहीं समझ में आ रही है तो मैं कल भी कह चुका हूं, आप में दिक्कत नहीं है, टीचर में दिक्कत है। तो इसीलिए हमेशा ध्यान रखिएगा कि आपको Digestive System में एक एक पार्ट को मैं समझाऊंगा। पहला पार्ट है mouth, teeth, tongue and saliva. और आपको मैं बताना चाहता हूं कि digestion starts from mouth and end in small intestine. पाचन क्रिया मुख से प्रारंभ होकर छोटी आंत पर समाप्त हो जाती है। बीच-बीच में क्या होगा उन सभी चीजों पर हम समय के साथ चर्चा करते रहेंगे। तो आइए शुरुआत करते हैं दांतों से, यानी टीथ। जब मैं किसी भी स्टूडेंट से ये पूछूंगा कि आपके कितने दांत होते हैं, तो ज्यादातर स्टूडेंट ये जवाब देंगे कि हमारे 32 दांत होते हैं। नंबर ऑफ टीथ तो डैश लगा के बताएगा स्टूडेंट 32। लेकिन आप लोगों ने कभी अपने लाइफ में एज फैक्टर को भी देखा नहीं है। देखिए, दांत एज फैक्टर के हिसाब से ही निकलते हैं। जैसे अगर आपकी उम्र 18 साल है तो 18 साल की उम्र तक आपके मुख में दांत 28 हो सकते हैं, लेकिन किसी-किसी के 32 हो जाते हैं। लेकिन अगर मान लीजिए आपके 18 साल की उम्र में 32 दांत नहीं हैं तो आपके दांत 18 से 25 साल के बीच में चार और निकलेंगे और फिर उसके बाद वो दांत हो जाएंगे 32 और हम उन्हें कहेंगे परमानेंट टीथ। तो हमारे कहने का मतलब ये है कि उम्र बढ़ने के साथ-साथ आपके दांतों की संख्या भी बढ़ती जाती है और उसकी संख्या 32 के आसपास होती है। किसी-किसी के दांत के ऊपर भी दांत निकलते हैं तो हो सकता है कि उनके 34 या 36 हो जाते हैं, लेकिन इसमें घबराने की जरूरत नहीं है। डॉक्टर से संपर्क करिए और अपने आप को ठीक रखिए ताकि उन एक्स्ट्रा दांतों को निकालिए, वरना आपकी खूबसूरती पर जो चार चांद लगे हैं उस पे ग्रहण लग सकते हैं। इसीलिए दांतों की खूबसूरती चेहरे की खूबसूरती को बयां करती है। तो चलिए मैं आपको बताने जा रहा हूं कि हमारे मुख में जो दांत हैं वो कितने महत्वपूर्ण हैं और आखिरकार वो मजबूत हैं तो मजबूत क्यों हैं और आखिरकार वो कमजोर हैं तो क्यों कमजोर हैं। तो चलिए स्टार्ट कर देते हैं। तो देखते हैं हमारे साथ अभी फिलहाल आ, कितने बच्चे जुड़े हुए हैं। तो मुझे लगता है कि ये चालू क्यों नहीं हो रहा, थोड़ा हमारे साथ में यहाँ थोड़ा सा लोचा हो जाता है कभी-कभी, लेकिन आप घबराइए नहीं, मैं अपनी क्लास को चालू कर लिया हूँ। देखिए, तो मैं मेरा ये कहना है कि आप लोग दांतों के बारे में आइए आपको समझाने की कोशिश करते हैं। चलिए देखिए बेटा, इधर सबसे पहले हम आपको कुछ बताते हैं, उसको ध्यान से सुनिएगा। हमारे और आपके जो दांत हैं वो कैसे होते हैं। तो आप कहोगे सर आगे के कुछ और होते हैं, पीछे के कुछ और होते हैं। बिल्कुल आपकी बात सही है। तो सबसे पहले ये बताइए आपकी जीवन में दांत कब निकलते हैं, यानी किस उम्र में निकलते हैं, सबसे पहले हमें ये बताइए। हम आपके कमेंट का वेट कर रहे हैं, प्लीज आप कमेंट करके बताइए। चलिए जल्दी जल्दी बताइए, बताइए बेटा, आप लोग जल्दी जल्दी बताइए, आखिरकार हमारे दांत कब किस उम्र में निकलना शुरू हो जाते हैं, बोलिए। बिल्कुल ये माला जी बोल रही हैं कुछ और, लेकिन उन्होंने सभी के सभी चीजें लिखे हैं। बार बार निकलते हैं, ऐसा तो है नहीं बालक कि तुम कुत्ते हो और कुत्तों के दांत बार बार निकलते हैं। मनुष्यों के दांत बार बार नहीं निकलते। याद रखिएगा, मनुष्यों के दांत सिर्फ दो बार निकलते हैं, इसीलिए बालक ध्यान रखिएगा, आपके जो दांत हैं वो बार बार नहीं निकलते हैं, ध्यान रखिएगा। सर दो साल में, बालक आपको मालूम होना चाहिए अगर आपके दांत दो साल में निकल रहे हैं तो आपके अंदर कुछ कमी है, डॉक्टर को दिखाइए। याद रखिएगा, नौ महीने जब आप अपनी मां के गर्भ में रहते हैं, उसके बाद जब आप बाहर आ जाते हैं इस सांसारिक दुनिया में, उसके बाद जो नौ महीना होता है उसके बाद आपके दांत निकलना शुरू हो जाते हैं। दो साल कुछ ज्यादा हो जाता है दांतों के निकलने का टाइम, ध्यान रखिएगा इस बात को। तो याद रखिएगा, जब बच्चा नौ महीने का शुरू होता है या आठ या सात महीने का शुरू होता है तो उसके मुख में दांत निकलना शुरू हो जाते हैं। और सुनिए, जब बच्चे में दांत निकलते हैं तो बच्चे के में जब दांत निकलते हैं तो लोग क्या कहते हैं, लोग बड़ा सा खुश हो जाते हैं, मम्मी पापा खुश हो जाते हैं कि देखो बेबी के दांत निकल रहे हैं, और बहुत प्रेशराइज करते हैं बेबी को, दांत दिखाओ दांत दिखाओ, तो बेबी क्या करता है, ई देख लो दांत हमारे, ठीक है। लेकिन आपको मालूम है उस बच्चे की क्या हालत होती है जब वो दांत निकलता है। उसके मसूड़े भी अगर छू जाए ना तो आपको मालूम होगा उसके मसूड़ों में भी दर्द होता है। और इसीलिए दांत आपको मालूम है नीचे वाला पहले निकलता है, तो इधर से प्रेशर ऊपर पड़ता है और उसका पीछे से प्रेशर रिलीज हो जाता है। इसीलिए आपने देखा होगा जब बच्चों के दांत निकलते हैं तो आपको मालूम होना चाहिए कि उसको लूज मोशन शुरू हो जाता है। तो याद रखिए बीस दांत पहले निकलेंगे जिन्हें हम दूध के दांत कहते हैं, और उसके बाद जब ये दांत टूट जाएंगे जिन्हें हम दूध के दांत कहते हैं, उसके बाद वो फिर निकलेंगे। तो आपके एसएससी और छोटे मोटे यूपीएसआई के एग्जाम में, Fireman और Jail Warden के एग्जाम में, इन सभी परीक्षाओं में क्वेश्चन पूछा गया है कि मनुष्य के मुख में दांत कितनी बार निकलते हैं, तो दो बार निकलते हैं, टू टाइम्स निकलते हैं, ध्यान रखिएगा। और पहली बार बीस और दूसरी बार भी बीस। तो आप कहेंगे कि सर ये तो चालीस हो गए। हाँ जी बिल्कुल, पूरे जीवन में आपके दांत चालीस निकलते हैं, लेकिन जब आपस में ये फ्यूज हो जाते हैं तो कुल बत्तीस दांतों की संख्या बचती है। तो यानी आपके जीवन में दो बार लाइफ में टू टाइम टीथ निकलते हैं। पहली बार कितना तो ट्वेंटी, दूसरी बार भी कितना तो ट्वेंटी, टोटल कितना तो फोर्टी, ध्यान रखिएगा। और परमानेंट टीथ कितना तो थर्टी टू। और लाइफ में दांत जो पहली बार निकलते हैं वो निकलते हैं ट्वेंटी, वो भी मिल्क टीथ होते हैं, टूटने के बाद वो अभी ट्वेंटी निकलते हैं और फिर एडजस्ट होकर के टोटल फोर्टी, और लास्ट मोमेंट में आपके बत्तीस बचते हैं। चलिए इट्स स्टूडेंट के लिए नहीं है sir, biology students it's student हमारे, क्या कह रहे हो बालक, कुछ समझ ही नहीं आ रहा है। आ, नहीं, हमें तो सिर्फ चबाना आता है। ओके, तो बालक एक बात बताइए, गाय भैंसों को देखा है आपने कभी? वो भी केवल चबाती हैं। तो आपको मालूम होना चाहिए कि आप गाय भैंस तो है नहीं, इसलिए आप केवल चबाइए नहीं, सारा आनंद लीजिए, काटिए, छीलिए, चबाइए, सारा सब कुछ काम करने की कोशिश करिए, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, ध्यान रखिएगा। चलिए अब आइए दांतों के बारे में बताते हैं। देखिए हमारा जो दांत होता है वो इस टाइप का होता है, ध्यान से समझिएगा। ये देखिए सुंदर सा दांत, इसकी आंखें बना दीजिए तो आपके जैसे दिखेगा ये। ये देखिए इस तरीके का दांत होता है हमारा और आपका। और सुनिए, ये जो हिस्सा होता है इस हिस्से को हम लोग कहते हैं क्या? डेंटाइन। क्या बोलते हैं बेटा? डेंटाइन। और सुनिए, अगर ये डेंटाइन आप खाना खाएंगे तो हो सकता है ये डेंटाइन नष्ट हो जाए, इसीलिए इसके ऊपर एक परत चढ़ी होती है और उस परत को हम कहते हैं क्या? इनेमल। और याद रखिएगा, इनेमल की वजह से आपके दांत क्या होते हैं? हार्ड होते हैं, कठोर होते हैं। आपके एसएससी के एग्जाम में एक प्रश्न आया हुआ था कि इनेमल बना किस चीज का होता है, तो ध्यान रखिएगा enamel made up from calcium apatite, यानी आपकी दांत के कठोरता के पीछे कौन है, तो वो है कैल्शियम एपेटाइट या enamel. Enamel is the hardest substance in human body. अगर मैं आपसे पूछता हूं और आपके एग्जाम में भी पूछा गया है कि आपकी बॉडी में सबसे हार्ड सब्सटेंस क्या है, यानी सबसे कठोरतम पदार्थ क्या है, तो ध्यान रखिएगा हम उसको क्या कहेंगे? इनेमल। इनेमल किस चीज का बना होता है? इनेमल बना होता है कैल्शियम एपेटाइट का, और enamel is a hardest substance in human body. ठीक है, कैल्शियम एपेटाइट ध्यान रखिएगा, कैल्शियम एपेटाइट। चलिए आगे बढ़ते हैं। अच्छा ये बताइए, क्या दांत केवल हार्ड होते हैं कि दांत मजबूत भी होते हैं, या मजबूत या हार्ड दोनों एक साथ लिख सकते हैं, या मजबूत या हार्ड दोनों एक चीज, एक ही चीज है? बताइएगा कमेंट के माध्यम से। हम आपका रिस्पेक्ट एवरीवन, चलिए बताइए बेटा, जरा इसको तेज करिए। हाँ जी, सबसे हार्ड चीज यानी मजबूत और हार्ड दोनों एक ही चीज है या अलग-अलग चीज है? बताइए, क्या कठोर और हार्ड एक ही चीज है या अलग-अलग है? तो मैं आपको बताना चाहता हूं, ध्यान से समझिएगा। आपके दांतों के हार्डनेस के पीछे तो इनेमल है, लेकिन मजबूती के पीछे कौन है तो मैं बताता हूं आपको, ध्यान से देखिएगा। आप लोगों को मालूम होना चाहिए, हमारी दांतों की मजबूती के लिए फ्लोरीन होता है। हड्डियों में जो मजबूती होती है उसके पीछे भी कौन होता है? तो उसके पीछे भी फ्लोरीन ही होता है। यानी कभी भी ध्यान रखिए, आपके एग्जाम में कई बार यह क्वेश्चन पूछा गया है कि आखिरकार दांतों की मजबूती के लिए कौन चाहिए, तो दांतों की मजबूती के लिए फ्लोरीन, और हां दांतों की कठोरता के लिए क्या चाहिए, तो इनेमल। इनेमल किस चीज का बना होता है? कैल्शियम एपेटाइट का। और हां, अगर आपकी बॉडी में फ्लोरीन ज्यादा हो गया तब क्या होगा, अगर आपकी बॉडी में फ्लोरीन कम हो गया तब क्या होगा? तो ध्यान रखिएगा, अगर फ्लोरीन की मात्रा ज्यादा हो जाती है तो दांत पीले हो जाएंगे, हाथ नहीं, दांत पीले हो जाएंगे, हाथ पीले तो कैसे भी हो सकते हैं। तो याद रखिएगा, अगर फ्लोरीन की मात्रा बढ़ती है तो दांत पीले हो जाएंगे, और अगर फ्लोरीन कम होता है तो दांत टूट जाएंगे। क्या हो जाएंगे? दांत टूट जाएंगे, ध्यान रखिएगा। यानी अगर मान लीजिए आप अपने दांतों को मजबूत रखना चाहते हैं तो आपको इनेमल को मजबूत रखना होगा, कठोर रखना होगा, और अगर आप अपने दांतों को मजबूत रखना चाहते हैं तो फ्लोरीन की मात्रा बैलेंस रखनी होगी। फ्लोरीन की मात्रा बढ़ती है तो दांत पीले, और फ्लोरीन की मात्रा कम होती है तो फिर आपके दांत टूट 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 जाएंगे। ध्यान रखिएगा इस बात को। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और आगे समझाने का प्रयास करते हैं। सही है sir, okay. Fluorosis in excess of fluorine, Naveen Bagga कह रहे हैं। यस बग्गा, मिस्टर बग्गा, आप देखिए इधर, आप चीजों को समझिए जरा सा, ठीक है। तो फ्लोरीन की अधिकता से फ्लोरोसिस हो जाता है और फ्लोरीन की कमी से दांत टूट जाते हैं। और जब आपके दांत मजबूत होंगे तो उसके लिए आपके पास फ्लोरीन बैलेंस क्वांटिटी में होगा, और इनेमल अगर ज्यादा हुआ तो फिर और ज्यादा मजबूती नहीं, और ज्यादा कठोरता होगी, ये ध्यान रखिएगा। तो चलिए नेक्स्ट, उम्मीद करता हूं आपको मेरी बातें समझ में आ गई होंगी। तो हमारे दांत के ऊपर की ओर जो लेयर होती है उसको क्या कहते हैं, ध्यान रखिएगा, इनेमल कहा जाता है, फ्लोरीन मजबूती के लिए और इनेमल कठोरता के लिए। चलिए अब आइए आगे बढ़ते हैं। ये बताओ, लाइफ में दांत कितनी बार निकलते हैं, कितने कितने निकलते हैं, यह क्वेश्चन है आपसे, जरा कमेंट के माध्यम से आंसर करिएगा। Naveen Bagga, I am your student. Yes Bagga, मैं तुम्हें पहचान गया बालक, इसीलिए तो मैं तुम्हें कह रहा हूं। ओके जहांगीरपुरी, हाँ जी दिल्ली में ही तो है जहांगीरपुरी, अभी तो आए हम वहां से। ओके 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 ओके, चलो बेटा बताओ, आंसर करो जल्दी से, लाइफ में टीथ कितनी बार निकलते हैं, प्लीज आंसर करिए आप लोग। टीथ का रियल रंग जो होता है वो होता है व्हाइट, क्योंकि आपको मालूम होना चाहिए आपके शरीर में एक प्रोटीन होता है जिसे हम बोलते हैं ओसिन। ओसिन प्रोटीन के कारण आपकी हड्डियां व्हाइट और साथ-साथ में आपके दांत भी व्हाइट होते हैं, और डेंटाइन की वजह से भी आपके दांत व्हाइट हो सकते हैं। 20-20 होते हैं और दो बार निकलते हैं। आपकी प्लास्टिक की बोतल में रखे हुए पानी को मैं पी जाता था। ओके, कोई बात नहीं बेटा, हो जाता है ये सब, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आगे समझाते हैं आपको। हमारे मुख में दांत चार होते हैं, यानी चार प्रकार के होते हैं। दांतों, दांत कितने प्रकार के होते हैं तो ध्यान रखिएगा, दांत चार तरीके के होते हैं। पहले आइए बात करते हैं, देखो ध्यान से, एक दो तीन चार, कितने दांत हुए? एक दो तीन चार। तो सुनिएगा, चार ऊपर चार नीचे, तो कितने हो गए बेटा? आठ। तो फ्रंट वाला जो टीथ है, एक दो तीन चार, चार ऊपर चार नीचे, जो फ्रंट वाला टीथ है हम उसे कहते हैं इंसीजर। इंसीजर या हम इसे कृंतक के नाम से जानते हैं। क्या बोलते हैं? कृंतक के। ओके, तो याद रखिएगा, एक दो तीन चार, चार ऊपर चार नीचे, कितने हो गए? आठ। तो ध्यान रखिएगा, कृंतक की संख्या आठ होती है। अच्छा, मैं आपसे एक प्रश्न पूछता हूं, बच्चों में पहला दांत कौन सा निकलता है बताइए? आउटर इंसीजर या मिडिल इंसीजर, बीच वाला या बाहर वाला? बताइए, ये आपके एग्जाम का क्वेश्चन है, बताइए बीच वाला या बाहर वाला, बताइएगा। बताओ बालक। रमेश साहू, जानी जानी एम, भैया किसको कहाँ गोली लगी है, काहे डिस्कस कर रहे हो, टेंशन दे रहे हो फालतू में, तुम अपना काम करो यार। तो एक बात ध्यान रखिएगा, आप लोगों को पता होना चाहिए, मिडिल इंसीजर बच्चों में निकलते हैं। कौन सा निकलता है? बच्चों में मिडिल इंसीजर निकलता है बेटा, ध्यान रखना। और हाथी में जो बाहरी दांत होते हैं, वो जो ऐसे नहीं होता औ करके जो चिघाड़ती हाथी, तो ध्यान रखिएगा बाहरी दांत भी कौन सा होता है। और हाँ, हाथी में बाहरी दांत को हम लोग टस्क के नाम से जानते हैं। किस नाम से? टस्क। देखो बेटा अंतर क्या होता है। मान लीजिए हम जंगल घूमने गए और हमको एक हाथी दिखा, तो हमने उस हाथी को देखते हुए अपने मित्र से क्या कहा, देखो बड़ा वाला हाथी का दांत दिख गया, बड़ा वाला बाहर वाला। लेकिन एक अंग्रेज आया, या मान लो इंडियन अंग्रेज जिसको कहा जाता है, जो अक्सर हर जगह अंग्रेजी बोलेगा, मतलब उस पानी नहीं पीता है, वो वाटर पीता है और वो आम नहीं खाता, मैंगो खाता है। तो ऐसे जो लोग होते हैं वो क्या कहेंगे, लुक एट दिस टस्क. यानी कहने का मतलब क्या हुआ कि हाथी के दांत को हम लोग जो बाहर निकला होता है उसको हम टस्क कहते हैं, और वास्तव में जो वो टस्क है वो होता क्या है, तो हम उसको कहते हैं इंसीजर। और मनुष्य में इंसीजर जो होता है वह चार ऊपर और चार नीचे, आठ होती है इसकी संख्या। चलिए, इस क्लास में कितने लोग ऐसे हैं जो मांस खाते हैं, बताइए। इस क्लास में कितने लोग हैं जो चिकन मटन समथिंग कुछ खाते हैं? नाम ले लिया, विविध भारती थोड़ी चल रहा है, फिर भी ले लिया। निकेश कुमार, कौन सा गाना सुनना चाहेंगे आप, बताइए। <laughs> नाम मत दिलवा यार, ऐसा थोड़ी होता है बच्चा। चलिए, इंसीजर का हिंदी, इंसीजर का हिंदी होता है कृंतक, कृंतक। बताइए कितने लोग ऐसे हैं जो मांस खाते हैं, चिकन मटन समथिंग, बोलिए। कोई बता ही नहीं रहा है कितने लोग मांस खाते हैं, चिकन मटन समथिंग, बताइएगा आप लोग प्लीज। कोई नहीं खाता? अच्छा ठीक है, कौन कौन खा रहा है जरा देखते हैं। अच्छा, नि, निकेश कुमार खाते हैं, आशीष कुमार सिंह खाते हैं, सपना कुमारी खाती हैं, नहीं खाती हैं। अच्छा, नो नो नो, जो लोग खाते हैं खाते हैं। सुनिए मेरी बात को ध्यान से, ऐसा है ना, जो लोग मांस खाते हैं उनके इन चार दांतों के बगल में दो दांत होते हैं, ये वाले नुकीले से होते हैं, बिल्कुल कुत्तों की तरह वो दांत आपके निकले हुए होते हैं। नहीं नहीं, आप घबराइएगा नहीं, मैं आपको कुत्ता नहीं कह रहा हूं, मैं बता रहा हूं कि कुत्ते की तरह निकले होते हैं, क्योंकि ये दांत चीड़ने और फाड़ने के काम आते हैं, और इन्हीं दांतों को हम कहते हैं क्या, कैनाइन। तो बेटा इंसीजर की संख्या आठ और कैनाइन की संख्या कितनी हो गई, चार। गिनते चलिएगा। आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि दांतों को यानी किसी भी चीज को चीरने और फाड़ने का काम कौन करता है, तो नाम है क्या? केनाइन या रदनक के नाम से हम इसको जानते हैं। रदनक की संख्या चार, इंसीजर की संख्या आठ होती है, ध्यान रखिएगा इस बात को। अगला चलते हैं, आगे बताते हैं कैनाइन। हाँ, अब देखिए, जब आप मुस्कुराते हैं, मान लीजिए आप मुस्कुराइए जरा सा, <laughs> ये देखो, तो आपके ये दो दांत दिखाई दिए, ये देखो यहां पे मुस्कुराने पर, तो याद रखिएगा इधर भी दो दांत होते हैं, इधर भी दो दांत होते हैं, और इन्हीं के नीचे दो और दो और होते हैं, उन्हें हम कहते हैं चार, चार ऊपर चार नीचे। और बेटा वो होते हैं क्या? प्रीमोलर। क्या बोलते हैं इसको? प्रीमोलर। प्रीमोलर का मतलब होता है अग्र चवर्णक, आगे के चबाने वाले दांत। क्या बोला जाता है? आगे के चबाने वाले दांत। और हां, लास्ट में जो दांत हैं देखिएगा इधर तीन इधर है, तीन इधर है, तीन तीन छह और छह और छह बारह, यानी कुल मिला के मोलर की संख्या, प्रीमोलर की आठ और मोलर की संख्या बारह होती। जरा गिन लीजिए, बारह आठ बीस, बीस चार चौबीस और आठ बत्तीस, कुल मिलाकर के बत्तीस दांत होते हैं। और सुनो, इस क्लास में किस किस बालक के अक्ल जाड़ या विजडम टीथ निकल चुका है? बोलिए, किसकी किसकी अक्ल जाड़ निकल चुकी है? बोलिए। अरे बिल्कुल धुआंधार तैयारी हो रहा है, काहे टेंशन ले रहे हैं आप? बोलिए। राम निवास, हाँ जी बालक, बताइए किसके किसके अक्ल जाड़ या विजडम टीथ निकल चुका है? बताइए किसके किसके निकल चुका है? तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि जिसके भी अक्ल जाड़ निकल गई है वो अक्ल जाड़ होती है ये वाली और ये वाली, तो कुल मिला के अक्ल जाड़ की संख्या होती है दो और दो चार, ध्यान रखिएगा, यानी कुल मिला के अक्ल जाड़ की संख्या चार होती है। और अक्ल जाड़ जिसे विजडम टीथ कहते हैं वो होती कितनी है? तो वो होती है चार, और वो होता क्या है तो हम उसको कहते हैं मोलर। ठीक है, तो बेटा याद रखना कितने तरीके के दांत होते हैं? चार, incisor, canine, premolar and last में क्या आएगा? मोलर के नाम से जाना जाता है। एक सामान्य बात है, ध्यान रखिएगा। चलिए, उम्मीद करता हूं आपको याद हो गया होगा। दांतों की मजबूती फ्लोरीन, दांतों की कठोरता इनेमल, और दांतों में पीलापन फ्लोरीन की अधिकता, और दांतों का टूट जाना फ्लोरीन की कमी। और enamel is the hardest substance in human body, और enamel is made up from calcium apatite. क्या नाम है? कैल्शियम एपेटाइट, याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और आगे आपको समझाने का प्रयास करते हैं। देखिए बेटा, यहां जो मैंने अभी पढ़ाया है वही सारी बातें यहां लिखी हुई हैं।
फर्स्ट टाइम जीवन में कितना दांत निकलता है? 20। दूसरा भी कितना? 20। कुल कितना? 40। और 8 दांत उम्र बढ़ने के साथ साथ फ्यूज हो जाते हैं और आपके पास जीवन में दांत कितने बचते हैं? तो बताइए उसको क्या कहते हैं? 32 दांत। कितने निकलते हैं बेटा? बचते कितने हैं? 32। Sir wisdom teeth vestigial organ है? नहीं नहीं नहीं, वेस्टिजियल ऑर्गन नहीं है। Good evening Rohit Kumar, good evening बालक। अरे ये दिनेश शर्मा किस काम में लगा है, कुछ समझ नहीं आता। यस हनी, प्रियंका सिंह कह रहे हैं यस हनी। मोटिवेशन गुरु आप खाते हैं क्या? नहीं बालक, हम नहीं खाते, हम शुद्ध शाकाहारी हैं। लेकिन आपको मालूम होना चाहिए व्यक्ति अगर वनस्पतियों को खाएगा तो अपने जीवन को बचाएगा और कई लोगों को जीवन को भी बचाएगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। गुरु आप खाते रहें? नहीं नहीं बेटा, हम नहीं खाते हैं। ओके हाँ, चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए अच्छा एक बात बताओ, जब आप दांत आपके दर्द करता है तो दिमाग हिल जाता है, तो क्या करते हैं आप? दांतों को जाइए खुड़वा दीजिए, या तो फिर आपके पास एक उपाय है, आप वहां पर आरसीटी करवा लीजिए। क्या करवा लीजिए बेटा? आरसीटी। आरसीटी का मतलब होता है रूट कैनाल ट्रीटमेंट। जैसे मैं आपको बताता हूं, ध्यान से सुनिएगा। ये आपका रूट है, यहीं पर इंफेक्शन होता है बैक्टीरिया का। तो जानो में क्या बोलते हैं, इसकी खोपड़ी को खोल करके दांत को, और यहां पर दवाओं के माध्यम से उस बैक्टीरिया को खत्म कर दिया जाता है और फिर इसके बाद इसको भर दिया जाता है। इसी को कहा जाता है रूट कैनाल ट्रीटमेंट। क्या कहा जाता है बेटा? रूट कैनाल ट्रीटमेंट, यानी आरसीटी के नाम से जाना जाता है। दांतों को बचाने का यह सबसे अच्छा उपाय माना जाता है। यानी दांतों को अगर आपको बचाना है तो आपको आरसीटी कराना होगा, रूट कैनाल ट्रीटमेंट। जीवन में दांत दो बार निकलते हैं, 20 और 20 40, और इसके बाद आपके पास जो बचते हैं उनकी संख्या होती है 32। चलिए आगे बढ़ते हैं। बताइए दांतों के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो देखो डेंटिस्ट होता है तो बस बेटा याद रखना ओ लगा देना, ओडेंटोलॉजी। आपके एसएससी और Fireman के एग्जाम में ये क्वेश्चन बना था, study of teeth is known as odontology. दांतों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो दांतों के अध्ययन को ओडेंटोलॉजी के नाम से जाना जाता है। मनुष्य में दांत एक ही प्रकार के होते हैं या कई प्रकार के? तो बेटा याद रखना, हमने अभी थोड़ी देर पहले ही बताया था दांत चार प्रकार के होते हैं, तो हम हुए हेट्रोडेंट। लेकिन मछलियां जो होती हैं वो होमोडेंट होती हैं, यानी एक ही प्रकार का टीथ निकलता है और हमारे मुख में चार तरीके के दांत निकलते हैं। हम क्या हैं? तो हम हैं क्या? ओडेंटोलॉजी और हेट्रोडेंट।
डेंट के नाम से जाने जाते हैं, ध्यान रखना इस बात को। आगे बढ़ते हैं। सर का पहला क्लास है क्या? नहीं जी, हमारा बहुत क्लास है, ये तो दूसरा क्लास है बालक, पहला क्लास थोड़ी है। वीरेंद्र कुमार, आप कहाँ के रहने वाले हैं बालक? आप बिहार से बिलोंग करते हैं या पूर्वी उत्तर प्रदेश से बिलोंग करते हैं? एरर आ गया, अच्छा बताइए सर, आपका पहला क्लास है क्या? नहीं जानी जानी हम, हमारा पहला क्लास नहीं है, हमारा दूसरा क्लास है ये। बताइए। चलिए बेटा कोई बात नहीं। और सुनिए, लास्ट मोलर को ही हम विजडम टीथ के नाम से जानते हैं, यानी अंतिम चवर्णक को ही हम अक्ल जाड़ के नाम से भी जानते हैं, ध्यान रखिएगा। फ्यूज्ड होने का मतलब यह होता है कि जब आप छोटे थे तो उन दांतों को क्या कर दिया गया, आपस में मिला दिया गया बेटा, ध्यान रखना। और जब आप बड़े होते गए तो आपके शरीर के ऑर्गन्स बढ़ते रहते हैं। दांतों की संख्या बच्चों में तो ज्यादा होती है, लेकिन जब आप बड़े होते हैं तो उसकी संख्या कम होना शुरू हो जाती है, ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए, फोर टाइप ऑफ टीथ आपके सामने है, देख सकते हैं बेटा। इंसीजर आठ है, कैनाइन चार है, प्रीमोलर आठ है, और ये, और सुनो, बच्चों में प्रीमोलर नहीं होता, यानी जो छोटे बच्चे होते हैं उनमें प्रीमोलर की संख्या नहीं पाई जाती है, यानी प्रीमोलर एब्सेंट इन चाइल्ड, ध्यान रखिएगा, बच्चों में नहीं होता है। सर आपका क्लास का टाइम क्या है? हम प्रत्येक दिन चार बजे यहां प्रकट होते हैं एसएससी अड्डा पर। अगर आपको हमारे दर्शन करने हैं तो आप ठीक चार बजे अपने मोबाइल को ऑन करिए, हमारे दर्शन अपने आप होंगे और आपको आशीर्वाद और पढ़ाई दोनों प्राप्त होगी। तो चलिए आगे बढ़ते हैं बालक। चलिए, अच्छा, डेंटल फार्मूला क्या होता है, आइए उसको समझाते हैं। यूपी, ये क्या है बालक, क्या कह रहा है? हम बिहार से हैं तो ये कोई नया बात थोड़ी है। यूपी ईस्ट से हैं वीरेंद्र कुमार, हम आपको पहचान गए थे। जब पहला क्लास बोले तो हम समझ गए कि पहला वाला क्या होगा, या तो ये बिहार से होगा बालक, या तो पूर्वी ईस्ट, यूपी ईस्ट से होगा। क्योंकि बिहार में क्या होता है, वैकेंसी तो निकलता नहीं है, वहां वैकेंसी निकलता है, और वहां व्हाट्सअप नहीं होता है, वहां क्या होता है, व्हाट्सअप होता है। तो ये एक समस्या नहीं है, ये एक लैंग्वेज का वो होता है, और ये हमें बहुत अच्छा भी लगता है। हमारे कई लोग हैं, कई स्टूडेंट हैं, कई मित्र हैं, मुझे बहुत अच्छा लगता है। आपकी क्लास अच्छी लगी? यस, आपका नाम हनी है, थैंक यू हनी। ओके, आगे बढ़ते हैं बेटा। देखिए अब आइए डेंटल फार्मूला पर बात करते हैं। दंत सूत्र बहुत आता है एग्जाम में, ध्यान रखिएगा। देखिएगा, हम पहले ऊपर वाला हिस्सा एक तरफ का दांत लेते हैं, देखिएगा ध्यान से, देखिए कितना है इंसीजर, दो, तो ऊपर भी दो हुआ नीचे भी दो हुआ, ठीक है। अब देखो इधर ये नुकीला वाला जो कुत्तों वाला दांत है वो कितना है यहाँ पे, एक है, तो देखिए एक बटे एक हो गया। अब देखो प्री मोलर कितना है, देखो यहाँ पे दो, तो दो बटे दो हो गया और तीन बटे तीन हो गया, ये एक दो तीन प्री मोलर हो गया। अच्छा एक बात बताओ, ऊपर कितना हो गया बेटा, दो एक तीन दो पांच तीन आठ, आठ का डबल किया कितना हुआ ऊपर, सोलह। जितने दांत ऊपर होंगे और उतने ही दांत कितने होंगे नीचे भी होंगे, तो सोलह और सोलह टोटल दांत कितने होंगे, बत्तीस। अच्छा एक चीज और ध्यान रखना, यहां पर कभी भी गणित मत लगाना, वरना ये सब कैंसिल हो जाएगा और मुंह में आपके बचेंगे सिर्फ दो दांत, ध्यान रखना, यानी हो सकता है जीरो भी बचे, इसीलिए इसमें गणित का इस्तेमाल नहीं होगा। ऊपर वाला हिस्सा अपर टीथ है और नीचे वाला हिस्सा लोअर टीथ है, ध्यान रखिएगा। और अगर आप दोनों इधर का जबड़ा और इधर का जबड़ा मिला देंगे तो कुल मिला के आपके मुख में कुल बत्तीस दांत हो जाएंगे, ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं। Very very nice class sir, course complete कराएंगे? बिल्कुल कराएंगे बालक, आप क्यों चिंतित हो रहे हैं? अगर हम प्रकट हुए हैं तो भरपूर दर्शन देंगे आपको, बिल्कुल निश्चिंत रहिए आप, ठीक है। चलिए, और बच्चों का दंत सूत्र क्या होता है, देखिए ये दो यहां भी है, दो यहां भी है, सही है, एक यहां भी है, यहां भी है। तो बच्चों में क्या नहीं होता, तो बच्चों में प्रीमोलर नहीं होता और साथ ही साथ विजडम टीथ बच्चों में नहीं होता, यानी बच्चों में विजडम टीथ नहीं पाया जाता है, ध्यान रखिएगा इस बात को। प्रमोद कुमार, आपकी कमेंट आ रही है, ओके थैंक यू। चलिए आगे बढ़ते हैं बेटा। चलिए देखिए, हमारे मुख में एक जीभ होती है जिसकी लंबाई 10 सेंटीमीटर या 4 इंच होती है। लेकिन कभी-कभी लोग कहते हैं तुम्हारी जुबान बड़ी लंबी हो गई है, बहुत बोलते हो, तो याद रखना उसकी जुबान नहीं, उसका दिमाग खराब हो गया है, इस वजह से वो ज्यादा बोलता है। और याद रखिएगा, जीभ हमेशा 4 इंच या 10 सेंटीमीटर ही लंबी होती है। और हमारे शरीर में सबसे मजबूत मांसपेशी के नाम से कौन जाना जाता है? तो हमारी बॉडी में सबसे मजबूत मांसपेशी कौन है? तो उसका नाम क्या है? जीभ। यानी tongue is strongest muscles in human body, यानी जीभ मनुष्य के शरीर में सबसे मजबूत मांसपेशी होती है। और यह भी ध्यान रखिएगा, जीभ के ऊपर स्वाद कलिकाएं होती हैं, टेस्ट बड पाया जाता है। लड़कियों के जीभ पर दस हजार स्वाद कलिकाएं और लड़कों के जीभ पर छह हजार स्वाद कलिकाएं होती हैं। इसीलिए लड़कियों में जो स्वाद कलिकाएं ज्यादा हैं, इसी वजह से लड़कियां चटोरी होती हैं, यानी ज्यादा खाने पीने में, खट्टा नमकीन खाने में विश्वास रखती हैं। तो इसीलिए आप लोगों को पता होना चाहिए कि स्वाद कलिकाओं का ही टाइम के कारण ही ऐसा होता है। और हाँ, लड़कों या पुरुषों को आ, खाना खाने में ज़्यादा समय नहीं लगता, जबकि लड़कियां और महिलाओं को खाना खाने में ज़्यादा समय लगता है। और उसके पीछे का कारण क्या है, तो सिर्फ और सिर्फ एक कारण है और वो है स्वाद कलिकाएं। ध्यान रखिएगा। सर ज़्यादा बोलने वाले का माइंड खराब होता है, जीभ नहीं। सर मेरे आपसे पढ़ाऊं चटोरी, हा हा हा। नहीं, मैं, लड़कियां मेरी बात का बुरा नहीं मानेंगी। चटोरी मतलब ज्यादा स्वादिष्ट तरीके से खाने का मतलब है। ये एक कॉम्प्लीमेंट है, इसको आप कॉम्प्लीमेंट्री तरीके से, कॉम्प्लीमेंट तरीके से लीजिएगा मेरी बात को, इसको अन्यथा लेने का प्रयास मत करिएगा। कचर कचर करती हैं, अरे नहीं नहीं, हम ये नहीं कह रहे हैं कि लड़कियां कचर कचर करती हैं, ये आप कह रहे हैं, हम नहीं कह रहे हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं बेटा, ठीक है। तो याद रखिए ये सारी चीजें, जीभ की लंबाई चार इंच या दस सेंटीमीटर, महिलाओं में दस हजार और पुरुषों में छह हजार स्वाद कलिकाएं होती हैं। और मनुष्य के शरीर में मांसपेशियों की संख्या छह सौ उनतालीस से आठ सौ चालीस के बीच होती है, यानी six thirty, six thirty nine to, याद रखिएगा six thirty nine to eight forty muscles होती है, ये भी हम हमेशा ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे समझाने का प्रयास करते हैं आपको। देखिए ये हमारा जीभ है, आगे का हिस्सा मीठे का एहसास कराता है, पीछे का हिस्सा कड़वे का एहसास कराता है। और सुनिए, बीच में कोई टेस्ट नहीं होता और अगल बगल से नमकीन और खट्टे का स्वाद होता है। तो देखिए जरा ध्यान से समझिएगा, आगे का हिस्सा मीठे का एहसास कराता है, पीछे का हिस्सा कड़वा एहसास कराता है और अगल बगल का हिस्सा खट्टा और नमकीन का याद दिलाता है। ध्यान रखिएगा इस बात को। तो बालक आप लोगों को समझ में आना चाहिए कि खट्टा या नमकीन मतलब क्या हुआ। तीखा कहां से लगता है? तीखा भी बगल से लगता है। जब आप खा लेते हैं तो कहते ऐसे ऐसे करते हैं, क्यों करते हैं? क्योंकि आपके साइड में तीखा लगता है, स्पाइसी लगता है, ये भी ध्यान रखिएगा। और हाँ, तुरंत आप चीनी या गुड़ या कुछ मीठा खाने की ओर बढ़ते हैं, बिल्कुल भी मत खाइएगा चीनी गुड़ या मीठा, क्योंकि अगर आप चीनी गुड़ या मीठा खाएंगे तो बिल्कुल बेकार हो जाएगा। इसीलिए अगर आपको कभी भी तीखा लग जाए तो तुरंत आप दूध लीजिए, हल्का सा ठंडा दूध, उसको आप अपने मुंह में घुमा लीजिए या थोड़ा सा मक्खन लेके घुमा दीजिए, तुरंत आपको तीखापन समाप्त हो जाता है।
ज्यादा बहुत होती है, इसीलिए अच्छे से स्वाद के बता सकते हैं। ओके सर, मांसपेशियां क्या चीज होती हैं? बालक ये क्या है? ये है मांसपेशी, ये देखो, समझ रहे हो, ये देखो मांसपेशी। यहां पर टू मसल्स होती है, एक का नाम है बाइसेप्स और एक का नाम है ट्राइसेप्स। तो हमारे पास नहीं बोलते आपका बाइसेप्स तो बहुत बढ़िया है, बाइसेप्स बढ़िया क्या है, जब आप 60 साल के हो जाएंगे तो बाइसेप्स देखने लायक भी नहीं बचेगा। इसलिए ध्यान रखिए, इन सब चीजों पर विचार करने की जरूरत तो नहीं है, ठीक है। सर आप गुड पढ़ाते हैं, अच्छा जी, हम बेटर नहीं पढ़ाते, केवल गुड पढ़ाते हैं, ये तो गलत बात है, हम बेटर पढ़ाते हैं। बताइए, गुड बेटर बेस्ट, तो याद रखिएगा हम बेस्ट हैं, ये आप कह रहे हैं, मैं नहीं कह रहा हूं। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए बेटा गलत बताइए, खट्टे का एहसास कौन कराता है? तो खट्टे का एहसास पीछे वाला हिस्सा, मीठे का एहसास आगे वाला हिस्सा, अगल बगल से नमकीन और खट्टा और बीच में कोई स्वाद नहीं, और बगल से स्पाइसी होता है। स्पाइसी मतलब समझ रहे हैं, स्पाइसी मतलब होता है मसाला या नमकीन, सॉरी मसाले, या तो फिर आपको तीखा स्वाद मिलेगा उसके अंतर्गत। ओके, और हां, आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, बच्चों के बीच में पहुंचाइए। और बालक, मैं गारंटी, बालक और बालिकाओं से मेरा अनुरोध है वो जरूर इसको शेयर करें, अपने मित्रों से बांटें और इनको बताएं कि सर आए हैं पढ़ाने के लिए। तो इसीलिए आप लोग हमारे साथ जुड़िए और हम आप लोगों को एसएससी अड्डा पर बहुत ही अच्छा कंटेंट डिलीवर करेंगे और आपको अच्छे से अच्छा समझाने का प्रयास कर, प्रयास करेंगे। ध्यान रखिएगा। बेस्ट सर जी, thank you बेटा, thank you, thank you very much. किसी जो पता है तो एंड दें। ओके, और हाँ, मैं ये देख रहा हूं कि मुझे तो बच्चे देख रहे हैं कई, लेकिन लाइक बहुत कम है। तो लाइक आप लोग जल्दी जल्दी लाइक कर दीजिए और कमेंट कर दीजिए, और हमारे क्लास खत्म हो जाने के बाद भी कमेंट जरूर करिएगा, ठीक है। तो मैंने आपको दांते बत-, दांत बताया, जीभ बताया, और आज आप लोगों को मैं सलाइवा समझाने जा रहा हूं, लार बताने जा रहा हूं आगे। देखिए ये सारे स्वाद हैं। और हाँ, हमारा जो जीभ होता है ना, जैसे आप देखोगे जीभ उठाओगे तो एक धागे जैसी संरचना होती है, उसको हम बोलते हैं फ्रेनुलम। याद रखिए मनुष्य के शरीर में सबसे मजबूत मांसपेशी होती है और जीभ हमारे मुख से फ्रेनुलम के द्वारा जुड़ी होती है, याद रखिएगा। जल्दी जल्दी धड़ाधड़ लाइक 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 करिए जल्दी से। आप लोग देख बहुत लोग रहे हैं लेकिन लाइक बहुत कम लोग कर रहे हैं, इसलिए बेटा आप लोग जरूर लाइक करिए ताकि आप लोगों को कुछ मिले। देखिए एक दिन में आप कितना लार निकालते हैं? तो आप कहेंगे सर पता नहीं, दो चार लीटर तो निकाल ही लेते होंगे। तो याद रखिएगा एक दिन में डेढ़ लीटर आप लार निकालते हैं, डेढ़ से दो लीटर। लेकिन अगर आप पानी पीने की क्वांटिटी को बढ़ा देते हैं तो मुंह में लार बहुत ज्यादा सिक्रीट होने लगता है, लार की मात्रा आपके मुख में बढ़ जाती है, ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक दिन में लार हम डेढ़ से दो लीटर निकालते हैं। लार का पीएच होता है 6.8 से 7.8। कभी-कभी लार हमारा अम्लीय होता है और कभी-कभी लार हमारा क्षारीय भी होता है। पीएच वैल्यू जरूर याद रखिएगा। You are the best teacher in the world, thank you very much. कुछ ज्यादा हो रहा है अब, अच्छा ठीक है, इतना भी नहीं होना चाहिए। 1.5 टन, भैया तुम एक 1.5 लीटर होगा, टन थोड़ी निकाल रहा है। अच्छा लीटर ही लिखा हुआ है, सॉरी सॉरी सॉरी, मैं सोचा एक, अब देखो कुत्तों में डेफिनेटली ये संख्या जो डेढ़ लीटर है वो चार पांच लीटर हो सकती है, ध्यान रखिएगा, लेकिन हम लोगों में ये डेढ़ से दो लीटर ही निकलती है। चलिए आगे बढ़ते हैं, चलिए आगे बढ़ते हैं बेटा। सुनिएगा, हमारे जो यहां पर लार होती है, लार जो मुख में निकलती है वो तीन तरीके की ग्लैंड होती है। एक तो यहां होती है बड़ी वाली ग्लैंड और दो जीभ के नीचे होती है। देखिए इधर पैरोटिड ग्लैंड, सबमैंडिबुलर ग्लैंड और सबलिंगुअल ग्लैंड, इन्हीं से लार निकलता है। ये देखो यहां से आएगा लार, ये यहां जीभ के नीचे से। तो कुल मिलाकर के तीन तरीके की ग्लैंड होती है हमारे मुख में। कितने तरीके की ग्लैंड होती है बेटा? तीन तरीके की। Your teaching method is best, thank you very much, thank you, thank you. इसी बात पे लाइक करिए तुरंत खट से, जल्दी से, जल्दी जल्दी बच्चों लाइक करिए। हाँ देखिए, और आप लोग जल्दी से जल्दी इसको लाइक करेंगे, जितना लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे, उतना ही आपको फायदा होगा, क्योंकि एसएससी अड्डा पर आप लोगों को जिस प्रकार का कंटेंट मिलने जा रहा है आप कभी सोच भी नहीं सकते हैं। कोई भी किताब उठाने की आपको जरूरत नहीं पड़ेगी, आप केवल नोट्स और वीडियो देखकर ही अपने एग्जाम में बायोलॉजी के लगभग लगभग क्वेश्चन आप सॉल्व कर ले जाएंगे। इसीलिए आप हमारे साथ जुड़े रहें, ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं बेटा। सलाइवा इज 100% अगर मान लें हम तो क्या होगा, 99% इसमें हम वाटर पाते हैं, 1% में एंजाइम है। अच्छा, अब आप कहोगे एंजाइम क्या है, तो 2014 एसएससी का प्रश्न है, यह प्रश्न है कि आखिरकार एंजाइम क्या है। तो एंजाइम इज प्रोटीन. क्या है बेटा? एंजाइम इज अ प्रोटीन. ध्यान रखिएगा, एंजाइम क्या है, तो एंजाइम इज प्रोटीन. जल्दी से जल्दी लाइक करिए, लाइक करिए बालक, लाइक करिए जल्दी से जल्दी, ठीक है। तो देखिए, सलाइवा में वाटर होता है, सलाइवा में एंजाइम होता है और प्रोटीन भी होता है, ध्यान रखिएगा। एंजाइम, अच्छा सोचो, आपने एक रसगुल्ला खाया और जब आप सुबह उठे और जब आप बाथरूम गए तो उस रसगुल्ले को क्या आप पहचान पाते हैं? नहीं पहचान पाते। तो आखिरकार उस रसगुल्ले के साथ इतना दर्दनाक हादसा हुआ कैसे, क्या हुआ उस रसगुल्ले के साथ? तो ध्यान रखिएगा, उस रसगुल्ले के साथ एंजाइम ने सारा काम खराब किया। यानी जो खाना आप खाते हैं उस खाने को आप कन्वर्ट करने का काम करते हैं, तो वो उसके पीछे का रीजन क्या है? एंजाइम। एंजाइम ही खाने को पचाने में मदद करता है, ध्यान रखिएगा। यानी एंजाइम हेल्प्स इन डाइजेशन। और हां, आपके मुख से ही डाइजेशन स्टार्ट हो जाता है। आगे चलते हैं। आपको मालूम होना चाहिए हमारे मुख में दो एंजाइम होते हैं, एक का नाम टाइलिन है या एमाइलेज, एक का नाम लाइसोजाइम है। आपको मालूम है जब हम रोटी खाते हैं तो रोटी और चावल जब खाते हैं तो अगर हम रोटी चावल में नमक वगैरह ना लगाए रहें या दाल ना लगाए रहें, थोड़ी देर में उसको चबाते रहिए, आपको रोटी मीठी लगने लगती है। क्यों? क्योंकि स्टार्च अब माल्टोज में बदल गया। माल्टोज क्या है? माल्टोज इज शुगर, ध्यान रखिएगा, माल्टोज शुगर है। तो याद रखिए, आपसे पूछा जाता है मनुष्य में इस बालिका भी बोलिए, बस आप बालक बोल रहे हैं, बालक और बालिका दोनों बोल रहे हैं, ये अंडरस्टूड होगा बालक आप सॉरी बालिका, क्योंकि जब बालक है तो बालिका भी होगी और बालिका है तो बालक भी होगा, ये अंडरस्टूड है, ये सभी समझ रहे हैं। मेल है तो फीमेल भी होगा, फीमेल है तो मेल होगा। इस संसार में कोई प्रकट नहीं हुआ, सब कहीं ना कहीं से आए हैं, इसीलिए घबराइए नहीं और सामान्य तरीके से चीजों को सोचने का प्रयास करिए। जब कभी मुंह में छाले पड़ जाएं तो डॉक्टर को मत दिखाइएगा, अपने आप ठीक होगा, क्योंकि आपके मुख में बैक्टीरिया को किल करने का काम किसका होता है? तो लाइसोजाइम का होता है। मुख में जीवाणुओं को समाप्त करता है। कई लोग हमसे पूछते हैं कि सर ये बताइए मुंह में छाले क्यों पड़ते हैं, मुंह पकता क्यों? मैं बताता हूं, मुंह में पकता इसलिए है जब सलाइवा की मात्रा आप में कम हो जाती है तभी मुख में छाले पड़ते हैं। पेट की गर्मी का इससे कोई वास्ता नहीं होता है, पेट की गर्मी का इससे कोई भी वास्ता किसी भी तरीके का नहीं होता है। और सुनिए, आपका खाना जब पचता है मुख में, स्टार्च का पाचन शुरू होता है, तो ध्यान रखिएगा जब स्टार्च का पाचन खत्म होता है तो यहां पर जो बनता है वो होता है बोलस। अब नीचे की ओर बोलस सरकता हुआ चला जाएगा, यानी कुल मिला के ये कह सकते हैं कि आपके मुख में जो पाचन शुरू हुआ वो स्टार्च का शुरू हुआ, और मुख में जो जीवाणुओं को समाप्त किया वो है लाइसोजाइम, और मुख में पाए जाने वाले एंजाइम को कहा जाता है क्या?
टाएलिन या एमाइलेज। और मुख में पचे हुए भोजन को बोलस कहते हैं। अब रोटी रोटी न रही, चावल चावल न रहा, दाल दाल न रही, और अचार अचार न रहा, मोमोज मोमोज न रहा, एवरीथिंग इज क्या? बोलस। तो बताइए मुख में पचे हुए भोजन को क्या कहा जाता है? तो मुख में पचे हुए भोजन को हम बोलस के नाम से भी जानते हैं। और मुख में टाइलिन एंजाइम और लाइसोजाइम नाम का एंजाइम पाया जाता है। सलाइवा के लिए तीन ग्लैंड्स हैं। पहली ग्लैंड्स है क्या? आप जानते हैं, पैरोटिड ग्लैंड, सबमैंडिबुलर ग्लैंड और सबलिंगुअल ग्लैंड्स के नाम से जानी जाती है। देखिए, मुख में पचे हुए भोजन को बोलस कहा जाता है। स्टार्च का पाचन मुख में प्रारंभ हो जाता है, ध्यान रखिएगा। देखिए, आज आपको हम थैंक यू भी दिखा रहे हैं। मैं उम्मीद करता हूं हमारा क्लास आपको अच्छा लगा होगा। थोड़ा समय का अभाव हो गया है, लेकिन हम नेक्स्ट टाइम में आपको ईसोफेगस और अमाशय पढ़ाएंगे। दांतों के बारे में वीडियो जरूर देख लीजिएगा, जीभ और सलाइवा के बारे में, और इस वीडियो को हर जगह पहुंचाइए। और हमारा एक कोर्स आ रहा है 20 जुलाई से, जो आपका सीडीएस, जो बच्चा ग्रेजुएशन कर चुका है और सीडीएस का एग्ज़ाम देना चाहता है, वो इस कोर्स को ज्वाइन कर सकता है, जो सुबह 10 बजे से 1 बजे तक का होगा। और इसमें कई मैथ और इंग्लिश और gs के कई टीचर्स जो आपको पढ़ाएंगे और बहुत अच्छे से आपको समझाने का प्रयास करेंगे। तो याद रखिएगा, 20 जुलाई 10 बजे से 1 बजे तक सीडीएस का एग्ज़ाम के लिए यहाँ पर कोर्स लॉन्च होने जा रहा है, जो लाइव बैच होगा, और इसके लिए आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। सीडीएस बन करके आप सीडीएस के थ्रू आप सेना में जा सकते हैं और अपने देश की सेवा कर सकते हैं और अपने ना अपने गांव, अपने मोहल्ले, अपने पेरेंट्स और अपने देश का नाम रोशन कर सकते हैं। क्योंकि जब एक बार किसी क्षेत्र में, किसी भी गांव में कोई सेना में भर्ती होता है तो लोगों का सीना चौड़ा यानी गर्व से ऊंचा हो जाता है। तो इसीलिए सीडीएस का एग्जाम, अगर आप ग्रेजुएट हैं तो आप सीडीएस का एग्जाम दीजिए। आज के लिए हम इतना ही रखेंगे। नमस्कार, धन्यवाद, थैंक यू।